आयकर विभाग ने Pan card बनाना बिल्कुल आसान कर दिया है। बस चुटकियों में आप अपना Pan card सिर्फ पाँच मिनट के अंदर बनाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, पहले जब हमें Pan card बनवाना होता है तो ऑनलाइन हमें सौ डेढ़ सौ रुपये के करीब पेमेंट करना पड़ता था और उसके साथ साथ हमें टाइम का वेट करना पड़ता था। अब सिर्फ आप पाँच मिनट के अंदर आप अपना Pan card बनवा सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ आपके Aadhaar कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। बस आप पाँच मिनट के अंदर आप अपना Pan card बनाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में लाइव प्रोसेस बताने वाला हूं, तो आपको वीडियो एंड तक देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करता हूं। मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह कोहली और आप देख रहे हैं Surendra trick. दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें। मैं इसी तरह से इंटरेस्टिंग वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करता हूँ।
फाइनली हम आ गए हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर आप कंप्यूटर लैपटॉप यूज कर रहे हैं तो आप अपने डिवाइस में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको गूगल में सर्च करना है इनकम टैक्स इंडिया। जैसे आप इनकम टैक्स इंडिया को सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो सबसे ऊपर आपको ये वाली e filing home page income tax department government आपकी जो आपको यहाँ पर दिख रही है लिंक, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जब यहाँ पर ओपन होगी तो आपको यहाँ पर कुछ पॉपअप ओपन होगा। दोस्तों आपको इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद सिंपली आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कुछ सर्विस दी हुई है जिसमें यहाँ पर लिखा हुआ है instant PAN through Aadhaar. तो दोस्तों आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। तो आपको गेट न्यू पैन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप गेट न्यू पैन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ओपन होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पांच स्टेप को हमें पूरा करना होगा। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है please enter your Aadhaar number for PAN allowment. दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, अपना Aadhaar नंबर यहाँ पर एंटर कर देना है। दोस्तों यहाँ पर अपना Aadhaar नंबर यहाँ पर हम जो है कि एंटर कर देते हैं। Aadhaar नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिख रहा है आपको यहाँ पर नीचे एंटर कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आई कंफर्म दैट पर क्लिक कर देना है और इसको यहाँ पर मार्क कर देना है। नीचे यहाँ पर कुछ कंडीशन दी हुई है, आप इसको पढ़ लेना। तो दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पर सारी कुछ करने के बाद जनरेट Aadhaar ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जनरेट Aadhaar ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो दोस्तों हम यहाँ पर ओटीपी को एंटर कर देते हैं। ओटीपी इंटर करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको मार्क कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो दिख रहा है validate Aadhaar OTP and continue, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करें तो यहाँ पर कुछ लोडिंग होगी। लोडिंग होने के बाद यहाँ पर एक पेज ओपन होगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक पेज ओपन हो गया है।
यहाँ पर आधार के साथ फोटो वोटो सब लगा हुआ है। यहाँ से सारी डिटेल आपके आधार कार्ड से ले लेगा। यहाँ पर आपको सिग्नेचर करने की भी ज़रूरत नहीं, यहाँ सारा कुछ आपके आधार कार्ड से अटैच हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली यहाँ पर सारा कुछ देखने के बाद यहाँ पर जो दिख रहा है आई एक्सेप्ट दैट, दोस्तों आपको इसके कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको मार्क कर देना है। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पर सिंपली जो दिख रहा है यहाँ पर आपको दिख रहा है सबमिट पैन रिक्वेस्ट। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर आपको एक इनरोलमेंट नंबर दिया जाएगा जिससे कि आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको हम स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पर रख लेते हैं। Pan card का स्टेटस चेक करने के लिए सिंपली आपको बैक आना होगा। जब आप बैक आएंगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई पड़ेगा, गेट न्यू पैन का और चेक स्टेटस डाउनलोड पैन का। तो दोस्तों आपको अपना इस Pan card का स्टेटस चेक करना है, तो उसके लिए आपको चेक स्टेटस पर क्लिक करना है। जैसे आप चेक स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा और आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिख रहा है इसको आपको नीचे एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा और आपसे बोलेगा OTP was sent to the mobile number. यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर लिखा होगा और नीचे आपको यहाँ पर ओटीपी को एंटर करना है। हमारे नंबर पर ओटीपी आ चुकी है तो दोस्तों यहाँ पर हम अपने ओटीपी को एंटर कर कर सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ पैन अलाउमेंट सक्सेसफुल। दोस्तों हमारा Pan card बन चुका है और यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन भी आ रहा है। दोस्तों यह सिर्फ दो मिनट के अंदर आप Pan card को ऑनलाइन करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर डाउनलोड पैन पर क्लिक करना है। इससे पहले यहाँ पर आपको एक काम करना होगा, अगर जब आप इसकी पीडीएफ को ओपन करेंगे तो वहाँ पर पासवर्ड लगा होगा। वहाँ पर पासवर्ड क्या होगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ होगा। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ ग्यारह दो दो हज़ार नब्बे है तो वहाँ पर उसका पासवर्ड बनेगा ग्यारह जीरो दो उन्नीस सौ नब्बे या उसका पासवर्ड होगा। तो आपको डाउनलोड पैन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप डाउनलोड पैन पर क्लिक करेंगे तो यह जो है डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपका Pan card डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पर पीडीएफ में आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको बोल रहा है दिस फाइल इज प्रोटेक्टेड, यहाँ पर पासवर्ड लगा हुआ है। आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ का पासवर्ड जो है यहाँ पर आपको एंटर कर कर ओपन कर लेना है। हम यहाँ पर ओपन कर कर आपको दिखा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम पासवर्ड डालकर ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम ओपन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आयकर विभाग का जो है पर Pan card है, यहाँ पर वेरीफाई भी है, सिग्नेचर भी है। यहाँ पर सिग्नेचर करने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पर क्यूआर कोड दिया हुआ है जिसे आप स्कैनिंग कर सकते हैं और नीचे आपको यहाँ पर अगर आपको कहीं पर Pan card की ज़रूरत पड़ती है तो आप इसको प्रिंट कराकर आप इसका कहीं पर काम कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? सिर्फ दो मिनट के अंदर हमने बनाया है Pan card. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि जब हम कोई वीडियो चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।